नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Astrologicalguruji में और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाएं जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है 2020 में, यानी साल का अंतिम सूर्य ग्रहण। इस बार जो लगेगा वो चूंकि बहुत ही खास है और इस बार का सूर्य ग्रहण बहुत सारे अद्भुत सहयोग लेकर भी आया है। इस समय ब्रह्मांड में सूर्य ग्रहण के साथ साथ शनिदेव और गुरुदेव दोनों ही एक साथ चल रही हैं नीचभंग राजयोग बनाकर। अब ऐसे में तमाम जो घटनाएं देखी जाएंगी उसके अनुसार ग्रहों की चाल के अनुसार क्या कुछ बदलाव होगा हर किसी के जीवन में, तमाम बातें जारी है। लेकिन इस बार का जो ग्रहण भारतीय समय के अनुसार शाम सात बजकर तीन मिनट से आरंभ होगा और समाप्ति होगा मध्य रात्रि में, यानी 15 दिसंबर की रात बारह बजकर तेईस मिनट पर। इस ग्रहण की जो कुल अवधि है लगभग 5 घंटे की है और यह ग्रहण अगहन मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या को लगेगा। चूंकि यह ग्रहण खंडग्रास ग्रहण है और भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इसका धार्मिक और ज्योतिषीय मान्यता नहीं है। लेकिन इस ग्रहण की चूंकि कहाँ दिखाई देगा और कौन से लोग नियम पालन क्या करें, तमाम बातें जारी है। देखिए, इसके साल का अंतिम सूर्य ग्रहण है, भले ही भारत में ना दिखे लेकिन इसका प्रभाव अमूमन पूरे वर्ल्ड पर रहेगा। इस ग्रहण को दक्षिण अफ्रीका, प्रशांत महासागर, मैक्सिको जैसे देशों में देखा जाएगा। Saudi Arab, Sumatra, Malaysia, Singapore. चूंकि ये ग्रहण चंद्र ग्रहण की तरह ही उपछाया है, इसलिए सूतक काल इसका मान्य नहीं होगा। ग्रहण के दौरान कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय चूंकि इस बार का ग्रहण शाम 7 बजे ही लग जाएगा, तो कुछ नियमों का पालन जरूर करना चाहिए, भले ही यह ग्रहण भारत में दिखाई ना दे, चूंकि इसका प्रभाव पूरी दुनिया पर है। और यह सूर्य ग्रहण जो 15 दिसंबर 2020 की रात खत्म होगा और ग्रहण के बाद घर के मंदिरों को फिर से शुद्ध जरूर कीजिएगा। ग्रहण समाप्त होने के बाद घर के मंदिर में गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करना चाहिए और जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं ग्रहण के समय बाहर निकलने से बचे। अगर निकलना हो तो ऐसे में जीभ में अपने मुंह में जीभ पर तुलसी के पत्ते रखकर निकले और पूरे अपने शरीर को अच्छे तरह से कवर कर लें और संभव हो तो अपने गर्भ पर गेरू या चंदन का लेप लगाकर ही निकलिएगा।
क्योंकि इस बार का ग्रहण के प्रभाव इंडिया में कम है, सूतक मान्य नहीं होगा, लेकिन कोशिश कीजिए कि आप ग्रहण समाप्त होने के बाद नहा लें। अगर आप रात में नहीं नहाना चाहते तो कोई बात नहीं, अगले दिन नहा लें, लेकिन जो वस्त्र आपने पहने हैं उसको जरूर साफ करके धूप में दीजिएगा। इससे ग्रहण का नेगेटिव प्रभाव समाप्त हो जाता है। ग्रहण के समय मंत्र जरूर जप करना चाहिए, वो मंत्र सिद्ध हो जाता है। तो इस बार का जो ग्रहण है, इस समय आपको नमो भगवते वासुदेवाय यानी नमो शिवाय का जप कर सकते हैं। ग्रहण काल का जो अवधि होता है, इसमें कुछ ऐसे कार्य होते हैं जो नहीं करना चाहिए, जैसे कि आप खाना पीना खासकर नॉनवेज, अल्कोहल वगैरह से दूर रहें, ब्रह्मचर्य का पालन करें। इसके साथ ही बालों में कंघी करना, नेल कटिंग यूज करना, कोई शुभ मंगल कार्य करना जैसी चीजें मनाही होती है। और इस समय किसी भी पेड़ का पत्ता को तोड़ना, गार्डनिंग करना, मिट्टी को उड़ना, ये सभी चीजें भी मना होता है, तो ग्रहण के दौरान नहीं करना चाहिए। क्योंकि ग्रहण का जो सूतक है, सूर्य ग्रहण का बारह घंटे पहले लगता है और इस बार चूंकि यह सूतक भले ही इंडिया में ना लगे, लेकिन इंडिया से जो बाहर लोग हैं वो इन नियमों का पालन कीजिएगा। और जितने भी खाने पीने के सामान हैं सब में आप तुलसी के पत्ते जरूर डाल के रखिएगा, क्योंकि ग्रहण का प्रभाव रहेगा और इस ग्रहण का प्रभाव पूरे देश दुनिया पर भी पड़ेगा। क्योंकि 14 दिसंबर को जो साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है, इस ग्रहण का प्रभाव भी हर व्यक्ति पर पड़ेगा। और चलिए हम जानते हैं विस्तार से। देखिए इस बार का जो सूर्य ग्रहण है भारत में दिखेगा, तो भारत में सूतक काल जो होगा सूर्य ग्रहण के लगभग कुछ समय चीजें नहीं करना चाहिए, जैसे इस तरह भोजन ना करें, गर्भवती महिलाओं के लिए खास कह रहे इस समय अपना खास ख्याल रखें, कोई भी काम मत कीजिए, आराम से बैठिए, सुई में धागा मत डालिए, कुछ भी काटना छिलना या फिर सब्जी छौंकना, ये सभी चीजें ताला चाबी बंद करना नहीं करना चाहिए। क्रोध ना करें, चिल्लाए नहीं, शांत होकर बैठिए आराम से। आप गोद में एक नारियल रखकर बैठिए, सर पर एक लाल चुनरी लेकर बैठिए और आप फिर हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं, नमः शिवाय कर सकते हैं, गायत्री मंत्र पढ़ सकते हैं। और ग्रहण को तो नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए, नहीं तो आपकी आंखों पर इसका निगेटिव प्रभाव पड़ सकता है। तो इस बार का जो सूर्य ग्रहण है वो बहुत सारे संभावनाओं को लेकर आया है, इसलिए जितना ज्यादा सावधान रहेगा उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।